मा न होने का दर्द एक मा ही समझ सकती है मन में एक विचार आया क्यों ना ऐसे बच्चों के लिए अपना ही स्कूल शुरू कर दे हमारे पास अलग अलग परस्तिति के बच्चे आते हैं किसे को खाणा नहीं मिलता, किसे को पहने के लिए कपड़े नहीं मिलते ऐसे बच्चों के लिए पिछले 16 साल से मैं और मेरे पती इन बच्चों के लिए स्कूली शिक्षा देकर नई जिन्दगी दे रहे हमारे पास जो भी कुछ था, आमने ये सब स्कूल के निर्मान में लगाया अभी ये स्कूल एक तीन शेड के निचे शुरू है भारत एक डेमोकरटिक देश है, क्योंना इन बच्चों के लिए एक डेमोकरटिक स्कूल शुरू करे मुझे गर है, ये स्कूल हमारे बच्चे चलाते है और उनको लगता है कि उनका खुद का गर है बच्चो को तीन टाइम का खाना मैं और मेरे पती बनाते हैं और उनको बड़े प्यार से हम खिलाते हैं शिक्षा, संस्कार और खुब सारा प्यार हम उनको देते हैं छोटे बच्चो को मैं अपने गोद में लेती हूँ न तो उनके आखेबर आती हैं शायद मुझ में वो अपनी मा को देख रहे हैं आज हमें स्कूल एक रिमोट एरिया में चलाते हैं आजू बाजू में हमारे सिवा कोई नहीं है, बस्ती भी नहीं है, पानी की गंबिर समस्या है इन बच्चो के लिए स्कूल का इंफास्ट्रक्चर नहीं है रोज का खाना हमारे लिए देना भी मुश्किल हो रहा है जो भी ये वीडियो देख रहे हैं मेरे एक विंती है उनसे कि आप आगे आकर हमें मदद करें आपके मदद से ही उनका बविश्य सुरक्षित हो सकता है